Hello hi everyone mass communication basic tutorial class में मैं Anshu Sinha आप तमाम लोगों का फिर से स्वागत करती हूँ। और आज हम बात करेंगे कम्युनिकेशन के बारे में। कम्युनिकेशन को एक नए एंगल से समझते हैं, उसके बाद हम कम्युनिकेशन के फ़ंक्शंस को समझेंगे और उसके बाद हम कम्युनिकेशन के टाइप्स को समझेंगे कि कम्युनिकेशन में दो इंपॉर्टेंट टाइप्स होते हैं, वर्बल एंड नॉन वर्बल। तो समझते हैं सबसे पहले कि कम्युनिकेशन क्या होता है। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस में बताया है कि कम्युनिकेशन क्या होता है। तो बेसिकली कम्युनिकेशन जहाँ पे कॉमननेस की बात होती है वहाँ कम्युनिकेशन स्टैब्लिश होता है। कॉमननेस कहने का मतलब सिर्फ लैंग्वेज की कॉमननेस नहीं है। जैसे कि आपने आपको एक नए व्यक्ति से मिले हैं जहाँ पे आपकी लैंग्वेज नहीं मिल रही है, तो ज़रूरी नहीं कि वहाँ पे कम्युनिकेशन स्टैब्लिश नहीं हो सकता है। बिना लैंग्वेज के भी आप वहाँ पे कम्युनिकेशन स्टैब्लिश कर सकते हैं। आपके वर्बल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के थ्रू भी आप कम्युनिकेशन स्टैब्लिश कर सकते हैं। कम्युनिकेशन में बहुत कॉमननेस की ज़रूरत होती है, जहाँ पर हम जहाँ पर आपकी कल्चर, आपका बैकग्राउंड, आपका कहीं ना कहीं आ, आ, कह सकते हैं कि लैंग्वेज तो एक कॉमननेस फैक्टर होता ही है। उसके साथ ही साथ आपका फील्ड ऑफ एक्सपीरियंस, यानी कि आपने किस एक्सपीरियंस को फेस किया है, अगर आपके पास सामने वाला व्यक्ति भी उसी एक्सपीरियंस को फेस करता है तो वहाँ भी आपके अंदर कम्युनिकेशन स्टैब्लिश हो सकता है। तो कम्युनिकेशन में जहाँ भी आपके अंदर एक कॉमननेस, अब आप कभी एक क्लासरूम में जाते होंगे, आपको अपने स्कूल डेज याद होंगे, वहाँ पे आप, आप याद करते होंगे कि आ, बस ये इमेजिन कीजिए कि आपका कोई बेस्ट फ्रेंड क्यों बना था, क्या कॉमन फैक्टर थी आपकी और आपके बेस्ट फ्रेंड के बीच में। शायद आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस जहाँ पे इक्वल हुआ था, शायद इस वजह से आपने अपने फ्रेंड को फ्रेंड बनाया था, या फिर आपका फ्रेंड जो था वो पढ़ने में बहुत अच्छा था और आपको भी वो पढ़ाई उस सब्जेक्ट के बारे में ज़्यादा नॉलेज लेना था। तो कुछ ना कुछ एक कॉमन फैक्टर होगा, इसी वजह से आप पे कम्युनिकेशन स्टैब्लिश हुआ होगा और आप फ्रेंड बने होंगे। तो कम्युनिकेशन कहीं ना कहीं आ, कह सकते हैं कि बहुत सारे कॉमन फैक्टर से जुड़कर बनता है। यहाँ पर डेनिस मैकवेल ने भी यही कहा है कि according to Dennis Mackwell, communication is a process which increases commonality but also requires element of commonality for it to occur. तो uh, सिर्फ कॉमनैलिटी में कह सकते हैं कि जहाँ पे कॉमननेस की बात होती है वहाँ पे कॉमनैलिटी, जहाँ पर कोई कॉमन फैक्टर होता है वहाँ कम्युनिकेशन स्टैब्लिश होता है। A common language, for instance, does, uh, does bring people together, but language alone does not suffice for communication to take place. There are other factors too, uh, to play, such as culture, a common interest, which bring about a sense of commonality. Same cheese Dennis Mackwell ने भी कहा है कि सिर्फ लैंग्वेज को हम नहीं कह सकते कि वो कॉमन फैक्टर स्टैब्लिश करने का एक माध्यम है, बाकी भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि वहाँ पर कॉमन इंटरेस्ट की बात होती है, जहाँ पर कॉमन कल्चर के बारे में बात होती है, common taste, preferences, liking, disliking की बात होती है, आपकी नेचर की बात होती है। कोई इंट्रोवर्ट पर्सन होता है तो आप भी इंट्रोवर्ट है तो वहाँ कॉमननेस फैक्टर स्टैब्लिश होता है। तो कोई भी फैक्टर हो सकता है कॉमन चीज़ों को स्टैब्लिश करने के लिए। आइए अब हम बात करते हैं कम्युनिकेशन के कुछ फ़ंक्शंस होते हैं। पहला फ़ंक्शन होता है इन्फॉर्मेशन का। कम्युनिकेशन का पहला फ़ंक्शन होता है लोगों को इन्फॉर्म करना। आ, किसी भी टर्म में इंफॉर्मेशन होता है। दूसरा है परसुएट करना, यानी कि लोगों को बिलीव करना किसी चीज़ों को लेकर, उस उनको उस चीज़ पे कन्विंस कराना, उसको परसुएट कहते हैं। इंटीग्रेशन होता है क्योंकि कोई भी चीज़ आइसोलेशन में नहीं होता है, किसी भी चीज़ के लिए लोगों का एकजुट होना, टीम वर्क बहुत ज़रूरी होती है किसी चीज़ को अचीव करने के लिए, तो इंटीग्रेशन यहाँ तीसरा है। चौथा है एजुकेशन, एजुकेट करने के लिए हम कम्युनिकेशन करते हैं, सामने वाले को शिक्षित करने के लिए। एंटरटेनमेंट उसका अगला फैक्टर है, लोगों को मनोरंजन करने के लिए एंटरटेन करते हैं। कल्चरल प्रमोशन, यानी कि अपने कल्चर का प्रमोशन करने के लिए अगर आप किसी एक पर्टिकुलर कल्चर को और बढ़ावा देना चाहते हैं तो आप लोगों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से एकजुट होते हैं, बातचीत करते हैं और अपने कल्चर को प्रमोट करते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि कम्युनिकेशन को हम दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं, वर्बल कम्युनिकेशन और non verbal communication. Verbal communication बहुत सिंपल है। वर्बल कम्युनिकेशन को डिसकंटिन्यूअस कम्युनिकेशन कहते हैं। ये एग्जाम में, नेट के एग्जाम में पूछा गया है कि कम्युनिकेशन जो वर्बल होता है वो कैसा कम्युनिकेशन होता है, तो वर्बल कम्युनिकेशन जो होता है वो डिसकंटिन्यूअस होता है, यानी कि एक जगह पे आके वो रुक जाता है या ख़त्म हो जाता है। इसमें ओरल होता है और रिटन होता है। ओरल कम्युनिकेशन जैसे कि हम बातचीत में आम भाषा में जो कम्युनिकेट करते हैं, यानी प्रेजेंटेशन देना, सेमिनार में स्पीच देना या जनरल बातचीत करना, वो ओरल कम्युनिकेशन है। रिटन कम्युनिकेशन जैसे कि कोई मेमो लिखना, आ, किसी तरीके का रिपोर्ट तैयार करना, किसी तरीके का मिनट्स तैयार करना, वो रिटन कम्युनिकेशन आता है। ये written communication generally formal communication का एक पार्ट होता है। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है non verbal communication. Non verbal communication के कई टाइप्स होते हैं। एक होता है काइनेसिस, इसको हम बॉडी लैंग्वेज कहते हैं, यानी कि आपके बॉडी लैंग्वेज बहुत कुछ कम्युनिकेट करती है। अगर आप गुस्सा हैं आ, तो आपका हाव भाव बता देगा कि हाँ आपको वो चीज़ें पसंद नहीं आई। अगर आप कॉन्फिडेंट है किसी इंटरव्यू में तो वो बॉडी लैंग्वेज से शो होता है, जहाँ पर आप स्ट्रेट बैठते हैं, स्ट्रेट पॉस्चर में बैठते हैं, आपकी आंखें जो होती हैं बहुत शार्पली आई कॉन्टैक्ट कर रही होती है। तो ये बॉडी लैंग्वेज बहुत कुछ बताता है आपकी पर्सनैलिटी को लेकर। आप सिर्फ एक सामने वाले इंसान को देखकर बता सकते हैं कि वो पर्सन की पर्सनैलिटी कैसी है उसके बॉडी लैंग्वेज से। हैप्टिक कम्युनिकेशन जहाँ पे टच के बारे में बात होती है, जैसे कि किसी को पीठ में थपथपाना, जैसे कि किसी को आ, शाबाशी देना या फिर हैंडशेक करना। ये अगर माँ बच्चा रो रहा है तो माँ जब उसको अपने सीने से लगाती है तो वो शांत हो जाता है, वो तो टच जो फील होता है उसको हम हैप्टिक कम्युनिकेशन कहते हैं। प्रॉक्सिमिक्स यानी कि हम यहाँ पर बात करते हैं स्पेस के बारे में, यानी कि जहाँ स्पेस की बात होती है, जैसे कि हमारे तीन तरीके के स्पेसेस होते हैं, चार तरीके के स्पेस होते हैं। एक होता है इंटीमेट स्पेस, ये इंटीमेट स्पेस हमारे फैमिली के लिए रिजर्व्ड रहता है। उसके बाद आता है पर्सनल स्पेस, पर्सनल स्पेस हमारे फ्रेंड्स के लिए रिजर्व रहता है, हमारे बाकी रिलेटिव्स के लिए रहता है। उसके बाद आता है सोशल स्पेस, यानी कि जहाँ पे आपकी सोशल गैदरिंग और जो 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 आपके जान पहचान के लोग हैं उनके लिए, और पब्लिक जोन जो है वो अननोन लोगों के लिए रिजर्व रहता है। तो ये चार तरीके के स्पेस होते हैं जिसको मैं प्रॉक्सिमिक्स में आता है, यानी स्पेस के बारे में बात होती है। उसके बाद आता है क्रोमन सिक्स, यानी टाइम के बारे में बात होती है, यानी कि आप, आपका टाइम के प्रति आप कितने ज़्यादा पंक्चुअल हैं ये भी कम्युनिकेट होता है। आपकी टाइमिंग कैसी है, आपकी कॉमिक टाइमिंग कैसी है, आपकी पंक्चुअलिटी कैसी है, ये भी कहीं ना कहीं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन दर्शाता है। उसके बाद पैरा लैंग्वेज आता है। पैरा लैंग्वेज में पिच के बारे में बात होती है, टोन के बारे में बात होती है, वॉल्यूम के बारे में बात होती है। अगर आप ज़्यादा पिच में बात कर रहे हैं तो समझ में आता है कि आप अग्रेशन में, आप सॉफ्ट स्पोकन हैं। अगर आप आ, आ, अगर आप आपकी आप, आप, आप धीरे हैं, यानी कि पैरा लैंग्वेज टोन है किसी तरीके का, ये वॉल्यूम है, ये कहीं ना कहीं पैरा लैंग्वेज होता है। आई कॉन्टैक्ट भी अगेन नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को कम्युनिकेट करता है। तो मैंने बहुत शॉर्ट में आपको ये समझाने की कोशिश की है वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को और बाकी फंक्शंस ऑफ कम्युनिकेशन को। तो होपफुली आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्लास में हम uh, आपकी जो बातचीत होगी नेक्स्ट में वो होगी कम्युनिकेशन बैरियर के बारे में। हम इसके बारे में भी बहुत जल्दी बात करेंगे। तब तक के लिए मेरा वीडियो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।